Hello guys, myself R K Vikram Verma और स्वागत है the traders show इस चैनल पे। तो आज इस video में हम लोग देखने वाले हैं कि bankex, जो कि एक सेंसेक्स और bankex ये जो है bse में लिस्टेड है, तो इसमें भी ऑप्शन ट्रेडिंग स्टार्ट हो चुका है। तो किस तरीके से हम लोग इसमें ऑप्शन ट्रेडिंग करने वाले हैं, इसका lot size क्या है, क्या वॉल्यूम है, कब एक्सपायरी होता है, कैसे हम लोग इसका ऑप्शन चेन देखेंगे, डिटेल्स में आज इस video में देखने वाले हैं। तो अभी जैसे कि अगर bankex की बात करी जाए तो bankex का जो bse में ये लिस्टेड है और bse में लिस्टेड है, तो इसका हम लोग अभी डिटेल्स में जानने वाले हैं कि इसका मेन कंपोनेंट्स क्या-क्या है, राइट। तो मेन कंपोनेंट्स की अगर बात करी जाए तो जिस तरीके से एनएसई में Bank Nifty है, उसी तरीके से bse में इसको bankex के नाम से लेकर के आया गया है, लेकिन जो कि बैंकिंग सेक्टर में ही ये सारी चीज़ें डील करती है और सारा बैंकिंग से ही रिलेटेड है। जैसे कि इसका AU स्मॉल फाइनेंस बैंक हो गया, एक्सिस बैंक लिमिटेड हो गया, बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, केनरा बैंक हो गया, आईसीआईसीआई बैंक हो गया, एचडीएफसी बैंक हो गया, IndusInd bank, Kotak Mahindra bank, state bank, the federal bank, ये बैंकिंग सेक्टर है जो इसमें लिस्टेड है। और हाईएस्ट वेटेज की अगर बात करी जाए, इसमें सबसे ज़्यादा हाईएस्ट वेटेज की बात करी जाए तो एचडीएफसी बैंक का जो वेटेज है वो 34.45 परसेंटेज है। मतलब सबसे ज़्यादा वेटेज का अगर ग्राफ देखा जाए तो वो आईसीआईसीआई बैंक का ही है, right, sorry HDFC bank का ही है। नेक्स्ट जो हमारा सेकंड में आता है वो आईसीआईसीआई बैंक का है जो 19.65% है। स्टेट बैंक उस तरह फिर तीसरे नंबर पे आता है कोटक, फिर four Axis, IndusInd bank of Baroda, Canara bank, U AU small finance bank, the federal bank. इस तरीके से ग्राफ ये सारी चीज़ें डिज़ाइन किया गया है इस bankex को। तो चलो इसका ऑप्शन चेन पे सीधा से चलते हैं हम लोग, है ना। तो ऑप्शन चेन के लिए हम लोग थोड़ा सा पीछे जाते हैं एंड bse का ऑप्शन चेन पे। तो देखिए यहाँ इंडेक्स ऑप्शन है, ये 20 अक्टूबर मतलब आज का एक्सपायरी देख रहे हैं। यहाँ सेंसेक्स है और यहाँ हम लोग सेंसेक्स के जगह पे bankex को सेलेक्ट कर लेंगे। चलो ये देखो, जैसे ही हमने bankex को सेलेक्ट किया, ओवरऑल ये पूरा ऑप्शन चेन इसका ओपन होकर के आ गया। लेकिन बहुत ज़्यादा इसमें ओपन इंटरेस्ट या तो फिर चेंज इन वाई नहीं है अभी आज के अभी देख पा रहे होंगे हम लोग। देखिए अगर अभी 49,200 पे चल रहा है ना, तो 49,200 पे देखिए बहुत कम है, यहाँ सिर्फ 159 ओपन इंटरेस्ट है और यहाँ 136 है। तो सोचिए कि ये आ, कितना कम है, मतलब जबकि यही Bank Nifty का अगर हम लोग देखते हैं या Nifty का तो लाख और करोड़ों में जाता है। तो इसलिए अभी थोड़ा सा इसको क्या है ना कि अवॉइड करने वाला टाइम में है। लेकिन हाँ, ये सारी चीज़ें अभी एक्सपायरी के दिन आप कर सकते हैं। अब बात आती है कि इसका एक्सपायरी कब होता है, राइट। मैंने कि इसका एक्सपायरी कब है, तो एक्सपायरी की अगर बात करी जाए तो एक्सपायरी जिस
जिस दिन मिड कैप का एक्सपायरी होता है मंडे को, उसी दिन bankex का भी एक्सपायरी होगा। और ये चेंज कर दिया गया, पहले फ्राइडे को होता था, अब मंडे को होता है।
हम लोग बात कर लें lot size का, तो चलो हम स्क्रीन पे दिखाते हैं lot size को किस तरीके से हम लोग सारी चीज़ें देखने वाले हैं। तो अभी हम आ जाते हैं मोबाइल के स्क्रीन में, और मोबाइल के स्क्रीन में जैसे ही आते हैं तो ये देखिए मैंने स्टार्ट कर दिया है। ये हमारा आ, आ, सबसे पहले आपको अगर bankex या सेंसेक्स में एक्सपायरी में ट्रेड करना है तो सबसे पहले आपको जो है ना आपके पास एक डीमेट अकाउंट होना चाहिए, और वो डीमेट अकाउंट कौन सा होगा, ये सबसे महत्वपूर्ण मतलब क्वेश्चन या फिर बात आती है। देखिए बहुत सारे ऐसे ब्रोकर हैं जहाँ पे bankex सेंसेक्स का एक्सपायरी का या तो फिर उसको एड ही नहीं किया गया है। तो अभी जहाँ तक मैं देख पाया हूँ और बाकी चीज़ें जैसे कि AliceBlue हमारे नज़र में एक ऐसा ब्रोकर है जहाँ पे सारी मतलब bankex हो गया, सेंसेक्स हो गया, मिड कैप हो गया, Bank Nifty, Nifty सारे का मतलब आ, कहीं ना कहीं इसका ऐड किया हुआ है इंडेक्स को। तो हम AliceBlue पे आ जाते हैं। जैसे ही AliceBlue पे आते हैं, देखिए मैंने अपना आईडी ओपन कर लिया है, और जैसे ही ओपन करेंगे यहाँ देखिए Nifty एंड Bank Nifty, तो हम यहाँ ये वाला इंटरफेस ऐसे देखिए डैशबोर्ड है, बहुत ही बढ़िया इसका सारा चीज़ दिया हुआ है। ऑप्शन चेन यहीं से देख सकते हैं, स्क्रीनर कर सकते हैं, सारी चीज़ें यहाँ बहुत बढ़िया बेहतरीन तरीके से पोर्टफोलियो यहाँ पे है। ये आपका इंटरफेस बिल्कुल एकदम एक परफेक्ट लुक एंड इंटरफेस दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम वॉच लिस्ट वाले ऑप्शन में जाएंगे, ये वाला जो ऑप्शन है वॉच लिस्ट पे, और जैसे ही वॉच लिस्ट पे जाएंगे हम यहाँ भी जैसे कि अगर bankex चल कहाँ रहा है, bankex अगर देखा जाए तो अभी देखिए डायरेक्ट हम bankex को सर्च मारते हैं तो देखिए bankex की अगर बात करी जाए तो bankex का मैंने अभी उनचास हज़ार दो सौ के आसपास चल रहा है। स्क्रीन पे, बड़े स्क्रीन पे देखेंगे तो वहाँ उनचास हज़ार दो सौ के आसपास चल रहा है। तो जैसे ही उनचास हज़ार दो सौ लिखेंगे bankex का देखिए सारा ऑप्शन खुल करके आ जाता है। आप तीन सौ लिखो, आप चार सौ लिखो, जो ऑप्शन आपको लगता है I T M, A T M, O T M जो भी लेना है। मान के चलिए bankex का हम उनचास हज़ार तीन सौ का सी पी ऐड कर लिए, तो देखो मैंने ऐड किया यहाँ पे, ये ऑप्शन निकल के आ रही है। जैसे ही बाई पे क्लिक करेंगे इसका lot size देखो, lot size इसका सिर्फ पंद्रह का lot size है, और जैसे ही हम यहाँ पंद्रह के मल्टीपल में ये फिल करते जाएंगे उतना lot size आपका ऐड होता जाएगा, मतलब पंद्रह क्वांटिटी पे एक lot size है इसका, राइट। तो उस तरीके से हम लोग यहाँ बाई पे क्लिक करेंगे, ये ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। हाँ, अभी आप हैवी क्वांटिटी में बाई मत करना, क्यों? मान के चलो आप एक साथ पाँच सौ क्वांटिटी बाई कर लिए हो, राइट, या छः सौ क्वांटिटी बाई कर लिए हो, एक हज़ार पंद्रह सौ क्वांटिटी बाई कर लिए हो, तो हो सकता है कि आप बाय तो कर लोगे, लेकिन जब सेल कर रहे होगे तो पंद्रह सौ क्वांटिटी लेने वाला एक साथ आपके पास नहीं होगा अभी, इसलिए क्योंकि इसका वॉल्यूम बहुत कम है। अगर वॉल्यूम की बात किया जाए तो देखिए कोई भी स्ट्राइक प्राइस को मैं थोड़ा सा स्क्रॉल करता हूं तो देखिए इस, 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 इस स्ट्राइक प्राइस में देखिए वॉल्यूम क्या है।
इस स्ट्राइक प्राइस का अगर यहाँ वॉल्यूम हम लोग देखते हैं तो देखिए वॉल्यूम बिल्कुल यहाँ देखिए 4710 ही वॉल्यूम है। अब सोचिए कि एवरेज ट्रेड प्राइस जो 217, ये सब सारी चीज़ें यहाँ दिया हुआ है, तो कितना कम है। तो आप सोचिए कि इतना कम लोग हैं और ज़रूरी नहीं कि ये जो क्वांटिटी जो बाय कर रहे हैं, ये देखिए मैक्सिमम क्वांटिटी बाय करने की भी संख्या यहाँ दिया हुआ है कि कितने लोग, देखिए मैक्सिमम क्वांटिटी की जो ऑर्डर लगा रहे हैं, बिड और आस्क देख रहे हैं एक लॉट में मार रहे हैं, या तो मैक्सिमम दो सौ पचासी क्वांटिटी पे मार रहे हैं, एक सौ, डेढ़ सौ, तीन सौ, इस तरीके से। अब सोच के देखते कि ये बाय करने वाले लोग ही कम हैं यहाँ, मतलब जो क्वांटिटी जो ऐड कर रहे हैं वो बहुत ही कम है। तो जिस कारण से हम सबको क्या है ना कि छोटे-छोटे क्वांटिटी में ही ट्रेड करना है। स्टार्टिंग में जब फिन Nifty आया था या bankex सॉरी सेंसेक्स आया था या मिड कैप आया था तो उसमें भी वॉल्यूम नहीं था, लेकिन धीरे-धीरे देखो वॉल्यूम बढ़ गया और फिर धीरे-धीरे ये सारी चीज़ें होने लगा। तो ये लॉट साइज इसका हो गया। अब बात करते हैं हम लोग कि क्या इसमें हम लोग डेली बेसिस पे ट्रेड कर सकते हैं क्या। तो देखो डेली बेसिस पे ट्रेड करने के लिए आई थिंक अब भी ये बेटर ऑप्शन नहीं है। और मैं तो सेंसेक्स में भी बोलता हूँ कि अभी डेली बेसिस पे ट्रेड मत करो, सिर्फ एक्सपायरी में करो। तो ये सेंसेक्स का भी वीडियो मैंने डिटेल्स में बना के डाला हुआ है कि कब कहाँ कैसे किस तरीके से ट्रेड करना है। साथ ही साथ मिड कैप का भी है। तो अभी ये bankex हमको लगता है कि विद इन टू या थ्री मंथ के बाद ना ये भी एक एक्टिव मतलब इंडेक्स में से आ जाएगा और एक्सपायरी के दिन ट्रेड कर सकते हो, लेकिन मिनिमम क्वांटिटी के साथ। और इसको आप ट्रैक कैसे करेंगे कि सारी चीज़ें कहाँ से कैसे मतलब देख पाएंगे कि कब मार्केट का मूवमेंट क्या हो सकता है, किधर जा सकता है। तो सबसे पहली बात की है कि आपको H D F C bank, आपको I C I C bank and state bank और ये कोटक महिंद्रा बैंक और एक्सिस बैंक, ये पांच बैंक को आप ट्रैक करो जैसे Bank Nifty को करते हो। तो जस्ट Bank Nifty का जो वेटेज है, या तो Bank Nifty का चार्ट और bankex का चार्ट ऑलमोस्ट आप एक साथ ट्रैक कर सकते हो। अगर Bank Nifty में कुछ हलचल हो रहा है तो जस्ट लाइक आपका bankex में भी उसी तरीके से हलचल देखने को मिल सकता है। तो ये ओवरऑल अभी हम लोग देख रहे थे कि bankex किस तरीके से वर्क करता है, क्या इसका कंपोनेंट है। अब बात एक्सपायरी, तो
वीकली एक्सपायरी मंडे को होता है। जैसे ही मिड कैप का एक्सपायरी होता है उसी दिन आपका bankex का भी एक्सपायरी होगा। अगर कहीं हॉलीडे रहा तो एक दिन पहले ही मंथली एक्सपायरी में एक दिन पहले ही एक्सपायर हो जाएगा, राइट।
हमारे पास जो इंडेक्स है वो Bank Nifty सबसे स्ट्रॉन्ग इंडेक्स में से आता है, Nifty, fin Nifty, mid cap, Sensex और bankex, छः इंडेक्स अभी हमारे पास है। छः इंडेक्स जो छः में ऑलमोस्ट हमको लगता है within two and three month के बाद ये एक्टिव इंडेक्स हो जाएंगे, जहां बहुत तेज़ी से लोग ट्रेड करना शुरू करेंगे। तो ये ओवरऑल आज का ये वीडियो यहीं पे हम लोग एंड करते हैं। और अगर आपको हमारे प्रीमियम लर्निंग ग्रुप में जुड़ना है तो AliceBlue का लिंक जो है ना आपके डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाके वहाँ से आप अकाउंट ओपनिंग कर सकते हो। और हमारे लर्निंग और भी चीज़ें जो है डे टू डे अपडेट जो होते हैं वहाँ पे वो फ़ायदा उठा सकते हो। मिलते हैं ऐसे ही कोई फ्रेश और साथ ही साथ आपको डेली बेसिस पे 1:30 पीएम में डेली बेसिस पे मैं लाइव आता हूँ, जिसमें सेंसेक्स का एक्सपायरी, bankex का एक्सपायरी और आपका मिड कैप का, फिन Nifty का, Bank Nifty का, स्पेशली वो सिर्फ लाइव जो सीरीज है ना, ये 1:30 पीएम में आने का मकसद सिर्फ यही है कि मैं सिर्फ एक्सपायरी वाले मोमेंटम को कैप्चर करता हूँ। लास्ट में 1:30 पीएम के बाद लाइव आता हूँ और उसमें almost two X, three X, four X, highest अभी जो हमारे लाइव स्ट्रीम में हुआ है टेन एक्स तक कैपिटल हम लोगों ने किया है। तो आप हमारे लाइव स्ट्रीम में आने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे ही वीडियो में। Thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।